हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का TOWARDS SUCCESS में। और Ntpc को लेकर एक बुरी खबर ही कहेंगे इसको, क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम था वो कुछ हमें लग रहा था कि जल्दी हो जाएगा, लेकिन अब अभी अभी रेलवे ने एक जो नोटिस है वो अपनी वेबसाइट पर अपलोड किया है, जिससे लग रहा है कि आपका जो एग्ज़ाम है अभी कुछ और डिले होने वाला है। तो क्या नोटिस है, क्या उसमें आपको बताया गया है, चलिए देख लेते हैं उसको एक बार। और अगर आप हमारे साथ नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपकी Ntpc या ग्रुप डी से रिलेटेड अगर आता है तो आप तक तुरंत पहुंच जाए। चलिए देखते हैं क्या नोटिस आया है। तो ये जो नोटिस है ये आया है आपका रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड चेन्नई की वेबसाइट पर। अभी हम जो आप देख रहे हैं ये रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड चेन्नई है। इसमें आप यहाँ पर देख रहे हैं ये दो कॉलम है, यहाँ पे एक कोरिरेंजम 2 है जो अभी फ़िलहाल में अपलोड किया गया है, एक पहले अपलोड किया गया था चेन्नई की वेबसाइट पर। अब इसमें हम देखें कि जो पहले वाला आपका कोरिजेंडम था, इसके अंदर आपको अगर मैं दिखाना चाहूँगा कि जो डेट दी गई थी, जो आपको एक बार इसको ओपन कर लेते हैं। ओके, ये हमारा आ गया। इसमें आप देख रहे हैं जो इसकी प्री बिड की कॉन्फ्रेंस के लिए जो इन्होंने डेट दी थी वो दी थी 7/4/2020, और जो इसका रिलीजिंग या रेस्पॉन्स डेट थी क्लैरिफिकेशन के लिए ये थी 21/4/2020। ठीक है, अब चलिए दूसरा जो नोटिफिकेशन आया है उसको भी देख लेते हैं, उसमें क्या बताया गया है। देखिए ये है कोरिजेंडम 2। ये अभी ई टेंडर जो है अभी अभी अपलोड किया गया है और इसमें एक चीज़ आपको बताई गई है कि जो आपका Ntpc का एग्ज़ाम है वो 21 दिनों के लिए जो लॉकडाउन लगा है उसकी वजह से ये अफेक्ट होने वाला है। अब यहाँ पर देख रहे हैं e tender RRB Chennai C N zero zero C N zero one दो हज़ार उन्नीस, name of work engaging exam conducting for conducting multiple stage of computer based test, computer based aptitude, typing skill, document verification and all other the services connection centralise employment notice number 1। जो आपका Ntpc इसमें लिखा भी है non technical popular categories Ntpc all over India. जो आपका Ntpc का एग्ज़ाम है जो आपका होने वाला था, इसके लिए ई टेंडर छोड़े गए थे जो कंपनियां हैं, जो एजेंसियां हैं जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराती हैं उनके लिए। अब जब एजेंसियां नियुक्त हो जाएंगी उसी के बाद तो आपका एग्ज़ाम होगा, ये बात तो क्लियर है। तो आपका जो एग्ज़ाम के लिए आप वो पहले कंपनियों के लिए इन्विटेशन एक तरीके से एप्लीकेशन फॉर्म जो होते हैं वो आपका 4 तारीख से स्टार्ट हो गए थे, 4 अप्रैल से हो जाने थे, मतलब बिड की स्टार्टिंग हो जानी थी। क्लैरिफिकेशन 15 तक वो चलकर 21 तक चलकर ख़-, ख़त्म हो जाता और जो आपका फिर उसके बाद ये Ntpc का एग्ज़ाम की डेट रिलीज कर देते। लेकिन अभी क्या हुआ है आपका पता है, लॉकडाउन लगा हुआ है, उसकी वजह से इन्होंने साफ-साफ लिख दिया है in view of preventive measures to be taken To contain the spread of novel corona virus and the 21 days lockdown period announced by Government of India until चौदह चार दो हज़ार बीस, the date of pre bid conference closing and opening date of bids offer which are indicated vide corrigendum one are have revised further. जो आपकी जो डेट थी कोरिजेंडम वन में दी गई थी, ये सारी की सारी डेट्स दोबारा से रिवाइज्ड होंगी। और इसके लिए यहाँ पर एक चीज़ उन्होंने मेंशन की है, no further newspaper advertisement will be release. इसके लिए कोई भी न्यूज़पेपर में नहीं निकाला जाएगा और जो बाकी सारी चीज़ें थी वो वैसे ही होंगी। लेकिन एक कंडीशन यहाँ पर इन्होंने लगा दी है कि अभी इन्होंने कुछ भी नहीं बताया है कि सिचुएशन कब ये कब होगा। Depending on the prevalent situation the pre bid conference may be held through video conferencing if required. हाँ, इन्होंने एक चीज़ यहाँ पर क्लियर कर दी है कि अगर ये लॉकडाउन लंबा चलता है तो हम हो सकता है ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए ये आपकी जो प्री बिड है ये ओपन हो जाए और एजेंसियों को नियुक्त कर लिया जाए। ठीक है, तो इसकी वजह से जो आपका लॉकडाउन हुआ है कहीं ना कहीं एग्ज़ाम भी अफेक्टेड होगा, क्योंकि आप देख रहे हैं जो जो काम हमारा होने वाला था 21 तारीख अप्रैल तक वो अब डिले होगा, तो ऐसे ही आपका एग्ज़ाम भी डिले हो जाएगा। तो ये एक खबर थी। अगर कोई भी इससे रिलेटेड खबर आती है तो आपको बता दी जाएगी। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video. इस वीडियो को लाइक और शेयर बिल्कुल कर दें ताकि और लोगों तक भी ये खबर पहुंच जाए।